नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel K N C KUSUM NET CLASSES में। तो वैसे साथी जो हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं, सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन का बटन क्लिक कर लीजिए, ताकि अगली बार कोई भी वीडियो डालूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपकी तैयारी और बेहतरीन तरीके से संभव हो सके। तो वैसे साथी जो हमारे साथ पहले से जुड़े हुए थे उन्हें पता होगा कि हम लोग अपने तैयारी की शुरुआत एंशिएंट हिस्ट्री ऑफ इंडिया के साथ किए थे, जिसमें हमारी बातें हुई थी आ, पोस्ट गुप्ता पीरियड तक बातें हो गई थी, पोस्ट गुप्ता नहीं माफ़ कीजिएगा, पोस्ट Mauryan Dynasty तक बातें हो गई थी, जिसमें हम लोगों ने इंडो ग्रीक्स के बारे में पढ़ा था, शुंग के बारे में पढ़ा था, सातवाहन के बारे में पढ़ा था, उसके साथ साथ कुषाण वंश जो शक क्षत्रप थे, उसके अलावा संगम लिटरेचर एवं कलिंग का एक शासक हुआ खारवेल, उसके बारे में भी हम लोगों ने चर्चा की थी। उसके बाद पिछले लगभग दो तीन लेक्चर से हम लोगों ने एक नया चैप्टर की शुरुआत की थी जिसका नाम है गुप्त बकाटक एज, जिसमें हम लोगों को मुख्य तौर पे उसके पॉलिटी, सोसाइटी, उस समय का ट्रेड का सिचुएशन क्या था, टेम्पल आर्किटेक्चर की शुरुआत होती है तो कौन-कौन से टेम्पल का निर्माण होता है, किस शासक ने कौन से अभिलेख जारी करवाए थे, उसके बारे में हम लोगों को चर्चा करना था। तो हम लोगों ने तीन एपिसोड में बात किया था लिटरेरी सोर्सेज, आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज एवं फॉरेन अकाउंट्स के बारे में। उसके बाद हमने बात किया था आ, उनके जो पॉलिटिकल हिस्ट्री में सबसे पहले आइकॉन है जिनका नाम है श्रीगुप्त, उसके बाद घटोत्कच हैं, उसके बाद हैं चंद्रगुप्त प्रथम। तो लास्ट के लेक्चर में हम लोगों ने चंद्रगुप्त प्रथम को कवर किया था। आज हम लोग एक नया चैप्टर की शुरुआत कर रहे हैं और आज हम लोग कवर करने वाले हैं Samudragupt के बारे में। आपने नाम सुना होगा, चंद्रगुप्त प्रथम के बेटे हैं और Samudragupt के बारे में यदि बताया जाए तो गुप्त वंश के सबसे महान शासक के तौर पे इन्हें जाना जाता है। इसके अलावा एक और व्यक्ति हैं जिनका नाम है चंद्रगुप्त सेकंड विक्रमादित्य, जो कि इनका बेटा होगा, जो भी आगे चल कर के एक महान शासक बनेगा। वह भी कई राजाओं से लड़ाई लड़ता है और अपने साम्राज्य का विस्तार बहुत दूर दूर तक करता है। लेकिन अभी हम लोग Samudragupt को कवर करेंगे। तो एक बार आप हेडिंग दे दीजिए, political history of imperial Guptas में दूसरे नंबर के शासक हैं जिनका नाम है Samudragupt. चलिए अब हम लोग चैप्टर को शुरू करते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे से होंगे और आपकी तैयारी भी बेहतरीन तरीके से चल रही होगी, और अच्छे से नहीं है तो आप अपना ख्याल रखिए। अभी पीरियड जो है कोरोना का दौर बहुत ही खतरनाक दौर से गुजर रहे हैं हम लोग, तो आपको अपना ख्याल रखना सबसे ज़रूरी है। चलिए अब बात करते हैं हम लोग Samudragupt के बारे में। Samudragupt का टाइम फ्रेम को लेकर के यदि बात की जाए तो मैंने यहाँ पर दो समय लिखा है, एक तो 350 से लेकर 375 एडी लिखा है, दूसरा है 335 से लेकर 380 एडी। तो हमने आपको पिछले लेक्चर में बताया था कि जब गुप्त संवत 319 एडी में आया तो इसको लेकर के कई हिस्टोरियन के बीच में आपस में डिस्प्यूट हुआ, तो उसी डिस्प्यूट की वजह से इनका अलग-अलग टाइम फ्रेम होता चला गया। ध्यान रखिएगा, आपको याद रखना है 350 से लेकर 375। लेकिन यदि मान लीजिए कि वह ऑप्शन में नहीं है और यह ऑप्शन में है, इसीलिए मैंने दोनों को लिखा है कि सवाल कैसे भी पूछा जाए आप हर एक स्थिति में सवाल को सॉल्व कर सकें, इसलिए दोनों टाइम फ्रेम को आप याद रखिएगा। चलिए, अब Samudragupt के बारे में हमने आपको बताया था कि जब हम लोग किसी भी शासक को कवर करेंगे तो सबसे पहले हम लोग उसके सोर्सेज के बारे में जानेंगे। तो सोर्सेज मुख्य तौर पे दो से तीन तरह के होते हैं, आर्कियोलॉजिकल होते हैं और उसके साथ साथ लिटरेरी सोर्सेज होते हैं और फॉरेन अकाउंट्स होते हैं। तो Samudragupt के समय फॉरेन अकाउंट्स कोई है नहीं, और मुख्य तौर पर यदि बात की जाए तो आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज के माध्यम से ही हम लोग, अ, Samudragupt के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। और उसमें भी आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज में सबसे इंपॉर्टेंट जो है इनका inscription है और उसके साथ साथ इनका कॉइन्स है। तो इनके छह प्रकार के कॉइन्स हैं जो कि गोल्डन कॉइन्स थे, सोने के सिक्के थे। उसके अलावा इनके कई तरह के अभिलेख हैं। उन अभिलेखों में सबसे इंपॉर्टेंट अभिलेख है प्रयाग प्रशस्ति। प्रशस्ति शब्द का अर्थ होता है दोस्तों प्रशंसा में लिखा गया पत्र, यानी प्रयाग जो कि आज इलाहाबाद के नाम से जाना जाता था, अब फिर से वह प्रयागराज के नाम से जाना जा रहा है। तो उसी प्रयाग में एक प्रशस्ति जारी किया गया था हरिसेन के द्वारा, और हरिसेन Samudragupt का दरबारी कवि था। ठीक है, तो उस प्रयाग प्रशस्ति में Samudragupt की बहुत प्रशंसा की गई है। कौन-कौन सी बातें कही गई है एक एक पर हम लोग चर्चा करेंगे विस्तार से। उसके अलावा उसमें उनकी सैन्य उपलब्धियों यानी कि जो उनका मिलिट्री अचीवमेंट्स है, जहां-जहां पे उन लोगों ने मिलिट्री एक्सपेडिशन किया, किन्होंने, Samudragupt ने, उन तमाम चीज़ों का वर्णन किया गया है प्रयाग प्रशस्ति के अंतर्गत। तो सबसे पहले आप हेडिंग दे दीजिए सोर्सेज के अंतर्गत पहले नंबर पे प्रयाग प्रशस्ति। चलिए देखिए, कोई भी चीज़ आपको समझ में नहीं आता है, बाउंस करने लगता है, तो आप वीडियो को पॉज कीजिए और थोड़ा सा स्लो कर लीजिए, फिर से वापस लौटिए और प्ले कीजिए, आपको हर एक चीज़ें समझ में निश्चित तौर पे आएगी। और रिवीजन के लिए आप वीडियो को दो बार, तीन बार, चार बार, दस बार देख सकते हैं, आपको और मजा आएगा। चलिए हम लोग लिखते हैं प्रयाग प्रशस्ति के बारे में जानते हैं। प्रयाग प्रशस्ति के बारे में एक पॉइंट और लिखें। प्रयाग प्रशस्ति का दूसरा नाम है इलाहाबाद स्तंभ लेख। इलाहाबाद स्तंभ लेख। कई लोगों का मानना है, फ्लीट महोदय का मानना यह था कि शुरुआती दौर में इसको कौशाम्बी में जारी किया गया था प्रयाग प्रशस्ति को। ठीक है, शुरुआती दौर में कौशाम्बी में जारी किया गया था, ऐसा फ्लीट का मानना है। ठीक है, चलो, और कौशाम्बी से बाद में प्रयाग लाया गया। लेकिन हालांकि इसके बारे में जब तर्क लॉजिक जुटाया गया तो लॉजिक बहुत कम पड़ गए। ठीक है, इसीलिए प्रयाग प्रशस्ति को ही आ, माना जाता है, मान्यमत यही है प्रयाग प्रशस्ति।
चलो अब देखेंगे इसमें कि प्रयाग प्रशस्ति के रचनाकार की बात की जाए कि इसके रचना किसने किया, यानी इसको लिखा किसने, तो हरिषेण ने लिखा है। और हरिषेण कौन है? Samudragupt का दरबारी कवि है। उसके साथ साथ संधि विग्रहिक सचिव है, यानी संधि विग्रहिक। जब हम लोग गुप्ता एडमिनिस्ट्रेशन को पढ़ेंगे तो सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ गुप्ताज में देखेंगे कि संधि विग्रहिक एक पोस्ट है जो कि संधि एवं युद्ध एवं संधि से रिलेटेड मामलों को सॉल्व करता था। तो संधि विग्रहिक सचिव के पद पर हरिसेन रहता है। उसके साथ साथ Samudragupt के दरबार में एज ए कोर्ट पोएट, दरबारी कवि के तौर पर काम कर रहा होता है। वह जब प्रयाग प्रशस्ति को लिखता है तो उन्होंने लिखने के लिए जो शैली ऑप्ट किया है उस शैली का नाम है चंपू शैली। चंपू शैली में उन्होंने लिखा। उसके अलावा इसमें पद एवं गद्य दोनों में लिखा गया है। ठीक है, दो तरह के पद, एक, एक तो पद होता है कविता के तौर पे, एक गद्य होता है साहित्य के तौर पे। तो इसमें कविता के तौर पे भी लिखा गया है कुछ चीज़ें, और कुछ चीज़ों को लिटरेचर के तौर पे भी, नोवेल के तौर पे भी, साहित्य के तौर पे भी इसमें लिखकर शामिल किया गया है। उसके अलावा यदि लैंग्वेज की बात की जाए तो प्रयाग प्रशस्ति को पूरी तरह से कंप्लीट तरीके से इसको संस्कृत भाषा में लिखा गया है। उसके साथ साथ इसकी जो भाषा है बहुत ही प्रांजल है। प्रांजल का मतलब अंग्रेजी में बहुत क्लियर होता है। इसको बोला जाए तो आप ल्यूसिड बोल सकते हैं, ल्यूसिड लैंग्वेज, यानी बहुत ही नीट एंड क्लीन है, आप आसानी से इसको पढ़ सकते हैं। उसके साथ साथ शैली जो इन्होंने इस्तेमाल किया वह मनोरम शैली में लिखा है इसको। ठीक है, चंपू शैली है, देखिए ध्यान रखिए मनोरम शैली यहाँ इसीलिए लिखा गया है ताकि आप इसको आसानी से पढ़ सकें। और यदि शैली की बात की जाए, स्टाइल की बात की जाए तो वह चंपू स्टाइल था। ठीक है, चंपू स्टाइल था। यह सवाल न जाने कितनी बार पूछा गया है, आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन उठाइए और वहां पर आप देखिए। और न केवल नेट का बल्कि आप पीजीटी का फॉर्म भरिए, टीजीटी का फॉर्म भरते हैं, सीटेट का एग्जाम देते हैं, आप यूपीएससी देते हैं, बीपीएससी देते हैं या फिर यूपीपीसीएस किसी भी एग्जामिनेशन को देते हैं, तो वहाँ पर आप देखोगे कि इससे सवाल इसी तरह से पूछे जाते हैं। और यदि एक बार आप यहाँ पर पढ़ोगे, उसके बाद आप यूट्यूब पे किसी और चैनल के साथ भी पढ़िए, मैं मना नहीं करता हूँ, आप देखिए, उसके बाद आप देखिए खुद आप आकलन कीजिए कि आपको कहाँ पे डेप्थ और कहाँ पे ज़्यादा चीज़ों को पढ़ाया जा रहा है, कहाँ पर ज़्यादा चीज़ें आपको समझ में आ रही है। यदि यहाँ के अलावा किसी अन्य जगह पे समझ में आ रहा है तो बेशक आपको वहाँ पे जुड़ना चाहिए, क्योंकि हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट है आपका रिजल्ट, आपका यहाँ होना। मैं बिजनेस नहीं कर रहा हूँ आपके साथ, ध्यान रखिएगा इस बात को। चलिए फिर अब हम लोग बात करते हैं कि आखिर इसमें Samudragupt के बारे में क्या बताया गया है। पहली बात इसमें बताया गया कि Samudragupt बहुत ही धार्मिक व्यक्ति है। Samudragupt बहुत ही धार्मिक व्यक्ति है और धार्मिक के बारे में उन्होंने एक शब्द लिखा है, एग्जैक्ट शब्द क्या है, एग्जैक्ट शब्द इन्होंने लिखा धर्म प्राचीर बंध।
धर्म प्राचीर बंध का मतलब होता है धार्मिक। आप देखो कि इस समय में नए नए शब्द आते हैं, संस्कृत लिटरेचर का फिर से डेवलपमेंट होता है। यहाँ से वैदिक काल का जो चीज़ें समाप्त हो गई थी वह एक बार फिर से इतिहास में नए तरीके से दोहराती है। नए तरीके से कास्ट सिस्टम, वर्णा सिस्टम, यह तमाम सारी चीज़ें यहाँ पर आएंगी। उसके बाद फिर यहाँ से जो कंटिन्यू होगा वह आज तक चलेगा, यानी 2020 तक चलेगा और आगे आने वाला समय में भी हो सकता है चलेगा, यदि आप लोग इसके ऊपर एक्शन नहीं लिए तब। चलो उसके बाद इसमें बताया गया है प्रयाग प्रशस्ति में कि Samudragupt धरती पर चलने वाला देवता है। मतलब Samudragupt की कंपैरिजन देवता के साथ किया गया है और एक वैसा देवता जो कि धरती पे चल रहा है, आम लोगों के बीच में रह रहा है। तो आप समझ सकते हो कि उनकी तुलना इस प्रकार, इससे पहले आप देखेंगे तो सातवाहन शासकों की भी तुलना देवता के साथ की जाती थी। अशोक ने भी किया था, देवनाम प्रियदर्शी से उपाधि उन्होंने धारण किया था। उसके अलावा बताया जाता है कि Samudragupt विद्वान है, और विद्वान इसलिए है क्योंकि वह शास्त्र को समझता है। जो भी व्यक्ति शास्त्र को समझता है वह विद्वान है। तो Samudragupt शास्त्र को समझता है, इस आधार पे कंक्लूजन निकाला गया कि Samudragupt विद्वान है, और ऐसी बातें हरिसेन ने अपने प्रयाग प्रशस्ति में की है। यहां तक स्पष्ट है तो आगे बढ़ते हैं। अब देखिए इसमें और बताया गया कि Samudragupt बहुत ही बड़ा म्यूजिशियन है, हिंदी में बोलेंगे संगीतज्ञ है, यानी इतना बड़ा म्यूजिशियन है कि उस दौर के सबसे बड़े म्यूजिशियन नारद एवं तुम्बरु को भी हरा सकता है। नारद एवं तुम्बरु को भी हरा सकता है। वह वीणा बजाना जानता है, वह तबला बजाता है, यानी कि वह म्यूजिक लवर है और अपने आप में एक म्यूजिशियन है, न केवल म्यूजिक लवर है। म्यूजिक लवर तो आप भी हैं, लेकिन आप म्यूजिशियन नहीं हैं। लेकिन Samudragupt म्यूजिक लवर होने के साथ साथ म्यूजिशियन भी है, ध्यान रखिएगा। और इतना बड़ा म्यूजिशियन है कि नारद एवं तुम्बरु को भी हरा सकता है। और आगे देखते हैं, अब आखिर वह म्यूजिशियन है, इसके बारे में हमें प्रमाण कहाँ से प्राप्त हुआ? तो हरिसेन ने जो प्रयाग प्रशस्ति लिखा उसमें एक सिक्का है और उस सिक्के पे Samudragupt को वीणा बजाते हुए दिखाया गया है। वीणा आप देखे हैं, जो हिंदू धर्म की देवी है सरस्वती, उनके हाथ में जो वीणा है उस वीणा को बजाते हुए दिखाया गया है Samudragupt को, ठीक है। उसके अलावा और बातें की जाए तो यह भी बताया गया है कि वह अपने आप में योद्धा है, ठीक है, अपने आप में योद्धा है। वीणा बजाते हुए मैंने देख लिया, योद्धा है। और योद्धा का जो प्रमाण हमें प्राप्त हुआ है वह इसीलिए क्योंकि उनके एक सिक्के पे उन्हें चीता से लड़ते हुए, ठीक है, चीता से लड़ते हुए दिखाया गया है, ठीक है। इसके आधार पे बताया गया है कि वह चीता से लड़ता है इसीलिए वह ताकतवर है, वह वीर है, वह योद्धा है एवं युद्ध करते करते घायल हो चुका है। उसके अलावा Samudragupt को सचरित्र बताया गया है, यानी कि जिसका चरित्र, जिसका कैरेक्टर बहुत ही बढ़िया है, सचरित्र, ठीक है, बहुत बढ़िया कैरेक्टर है। और उसके बारे में और बताया गया है कि इसका जो पर्सनालिटी है वह चंद्रमा के समान है। जैसे चंद्रमा शीतल है, उसी तरह से Samudragupt का जो पर्सनालिटी है वह पूरी तरह से शीतल है, बहुत ही कूल है, ठीक है। चलो उसके अलावा और बातें की गई है इसके मिलिट्री अचीवमेंट्स के बारे में, मिलिट्री एक्सपेडिशन जो इन्होंने जहां जहां किया उन अचीवमेंट्स को यहाँ पर दर्शाया गया है, ठीक है। चलो मिलिट्री अचीवमेंट्स को इसमें पांच चरण में दिखाया गया, यानी पांच स्टेप में यहाँ पर चर्चा की गई है। प्रथम स्टेप में देखिए, यहाँ पर सिर्फ हम लोग मुख्य तौर पे जानेंगे किन किन राजा को हराया, लेकिन जब हम लोग Samudragupt का विजय अभियान पढ़ेंगे, मिलिट्री एक्सपेडिशन को पढ़ेंगे अगले लेक्चर में, तो वहां पर हम लोग पूरी तरह से एक एक पॉइंट पे चर्चा करेंगे कि आखिर आर्यावर्त पे, उत्तरी भारत पे आक्रमण कर रहा है तो कौन-कौन से हिस्से को जीत रहा था। इन तमाम चीज़ों के बारे में जब हम लोग मिलिट्री एक्सपेडिशन पढ़ेंगे तो विस्तार से बातें होगी, इसलिए आप घबराइए नहीं। यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि प्रथम चरण में बताया गया है कि नॉर्थ इंडिया यानी आर्यावर्त पे वह अटैक करता है और वहाँ पे नौ राजाओं को हराता है। नौ राजाओं में मुख्य तौर पे पहले राजा हैं गणपति नाग जो कि मथुरा के शासक हैं, नागदत्त जो कि विदिशा के शासक हैं और अच्युत देव जो कि अहिछत्र के शासक हैं। इन तीन शासकों का नाम यहाँ पर जिक्र किया गया है। यह इंपॉर्टेंट शासक हैं उस दौर के, इसीलिए इनका जिक्र किया गया है। लेकिन बार-बार बोल रहा हूं कि जब हम लोग विजय पढ़ेंगे, उनकी उपलब्धि को पढ़ेंगे, मिलिट्री अचीवमेंट्स को पढ़ेंगे, तो वहां पर बाकी नौ राजाओं को भी, बाकी छह राजाओं को भी पढ़ेंगे। चलिए उसके बाद यदि दूसरे चरण की बात की जाए तो दूसरे चरण में बताया गया कि नौ गणराज्य को इन्होंने हराया और उसमें यौधेय हैं, मालव हैं और अर्जुनायन, इन तीन गणराज्य सबसे इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए तीन का नाम का जिक्र किया गया है। तीसरे चरण की बात की जाए तो तीसरे चरण में आटविक जनजाति को इन्होंने हराया। ध्यान है साथियों, यदि आपने Mauryan Dynasty के लेक्चर को देखा होगा, यदि आपने नहीं देखा है तो प्लीज आप प्लेलिस्ट में जाइए और Mauryan Dynasty के लगभग 10 लेक्चर में हमने बात किया है और आप एक एक लेक्चर को कवर कीजिए। उसके बाद पूरा Mauryan Dynasty आप पढ़ेंगे तो एक भी सवाल उसके बाद आप बनाइए कहीं से भी किसी भी एग्जामिनेशन का, और आपसे एक भी सवाल छूटने वाला नहीं है। नब्बे, अस्सी से नब्बे प्रतिशत सवाल आप खुद बना लेंगे, उतना तक का ही मैं गारंटी लेता हूँ। आप सत्तर प्रतिशत पे तो JRF हो जाता है, आप किसी भी कैटेगरी से हो, जैसे ही सिक्सटी परसेंट क्रॉस करते हैं तो आपका JRF हो जाता है। तो हम लोग एग्जाम पास करने के लिए पढ़ रहे हैं, ऐसा नहीं कि हम लोग स्कॉलर बनने के लिए पढ़ रहे हैं, क्योंकि जब हम लोग JRF कर लेंगे, एग्जाम पास कर लेंगे, उसके बाद फिर यूजीसी हमें फेलोशिप देगी ही स्कॉलर बनने के लिए। तो आप जितना पढ़ना होगा बाद में पढ़िएगा, फिलहाल आप JRF के लिए पढ़िए। तो वहां पर यदि आपने Mauryan Dynasty वाले लेक्चर को देखा होगा तो वहां पे हमने आटविक जनजाति के बारे में आपको बताया था। आटविक जनजाति वही जनजाति है जो कि अशोक को भी अपने दौर में बहुत परेशान करती है। इसलिए अशोक अपने शिलालेख में यह धमकी भी देते हैं बौद्ध संघ में, बौद्ध धर्म में जाने के बाद, यानी जब अशोक ने अपने धर्म को प्रचारित किया उसके बाद भी वह धमकी देते हैं कि यदि आटविक जनजाति किसी भी तरीके का हमारे संघ के नियम का उल्लंघन करेगी तो मतलब इस तरीके से जैसे सनी देओल का एक डायलॉग है कि मैंने हथियार चलाना छोड़े, हथियार चलाना भूला नहीं है, उसी तरह से अशोक कहते हैं कि मैं युद्ध करना छोड़ा हूँ, ऐसा नहीं कि मैं भूल गया हूँ, यदि किसी तरीके का उल्लंघन किया जाएगा तो हम वहाँ पर कार्रवाई करेंगे। तो वही आटविक जनजाति यहाँ पर Samudragupt को भी परेशान करती है और Samudragupt भी आटविक जनजाति को हराते हैं। यहाँ तक क्लियर है। चौथे चरण की बात की जाए तो चौथे चरण में देखिए दक्षिण के बारह राज्य हैं, इन बारह राजाओं को इन्होंने हराया था। अब दक्षिण के कौन-कौन बारह राज्य हैं यदि आप लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं, एक एक का नाम हमें याद नहीं है तो हम आपको लिखवा दे रहे हैं, आप यहाँ पर लिख लीजिए। पहले का नाम है कोसल का राजा महेंद्र, कोसल, कोसल के राजा हैं जिनका नाम है महेंद्र। दूसरे का नाम है महाकांतार का राजा, महाकांतार, महाकांतार का राजा है व्याघ्र राज। तीसरे की बात की जाए तो तीसरे नंबर पे है कौशल का राजा मंटराज। ठीक है, यहाँ पे कौशल, यहाँ पे कौशल है, मंटराज। चौथे नंबर की बात की जाए तो चौथे पर है कोटुर का राजा स्वामी दत्त, कोटुर का राजा स्वामी दत्त। पांचवें नंबर की बात की जाए तो पांचवें नंबर पे है कांची का विष्णुगोप, कांची का विष्णुगोप। छठे पे बात की जाए तो बेंगी का है हस्ती वर्मा। और सातवें नंबर पे यदि बात की जाए तो सातवें नंबर पे हमारे पास देवराष्ट्र का कुब, कुबेर, देवराष्ट्र का कुबेर। कुबेर एक देवता के भी नाम है साथियों, ध्यान रखिएगा, वैदिक काल में हमने पढ़ा था। आठवें नंबर पे बात की जाए तो आठवें नंबर पे है पिस्टूर का महेंद्रगिरी, पिस्टूर।
पिष्टुर का राजा महेंद्रगिरी। और नौवें नंबर पे बात की जाए तो नौवें नंबर पे हैं एरंडपल का राजा दमन, एरंडपल का राजा दमन है। और दसवें नंबर पे बात की जाए तो दसवें नंबर पे अवमुक्त का राजा नीलराज। और ग्यारह नंबर पे बात की जाए तो ग्यारहवें नंबर पे हमारे सामने पाल पालक, ठीक है, पालक, पालक खाने वाला नहीं साथियों, पालक आधा का और पूरा, इसके राजा जो हैं वह उग्रसेन हैं। और यदि लास्ट की बात की जाए बारहवें नंबर पे, तो बारहवें नंबर के जो राजा हैं वह है कुस्थलपुर का राजा धनंजय, ठीक है, कुस्थलपुर का राजा है धनंजय। तो देखिए दक्षिण के अब बारह राजा हैं जिनको यह हराते हैं। अब एक बात और ध्यान रखिएगा, जहां से आपसे सवाल पूछा जाता है कि जब इन्होंने दक्षिण पर आक्रमण किया तो दक्षिण के लिए एक अलग स्पेशल नीति का निर्धारण किया था इन्होंने, और उस नीति को बोलते हैं ग्रहण मोक्ष अनुग्रह। ग्रहण मोक्ष अनुग्रह, ध्यान रखिएगा साथियों, यह एग्जामिनेशन में आपसे कई बार पूछा गया है। ग्रहण मोक्ष अनुग्रह यह एक नियम था और इस नियम का प्रतिपादन Samudragupt ने किया था दक्षिण भारत के राजाओं को हराने के लिए, उनके साम्राज्य के विस्तार के लिए, यानी वहां तक अपने साम्राज्य का विस्तार एवं उनको हराने के लिए इस तरह के नीति का प्रतिपादन किया था। आखिर यह क्या नीति था? इस नीति में इन्होंने क्या किया था कि ग्रहण के ग्रहण कहने का अर्थ है इनका शत्रु पर अधिकार करना। पहले इन्होंने शत्रु पर अधिकार किया, यानी साम्राज्य पे, उनके राजा पर, राज्य पे अधिकार किया, उसके बाद उनको मुक्त किया, ठीक है, उसके बाद उनको उस राज्य से मुक्त किया, उसके बाद फिर वह यदि अनुग्रह करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं, तो वापस फिर उस राज्य को लौटा देते हैं उस राजा को। ध्यान रखिए क्या नियम था साथियों, मजा आ गया। देखिए पहले क्या करेंगे कि पहले अटैक करेंगे, अटैक करके आपके राज्य को कैप्चर कर लिया, उसको बोला गया ग्रहण करना, हमने अपने में मिला लिया। उसके बाद फिर आपको क्या किया कि आपको मुक्त कर दिया, उस राज्य से आप मुक्त हो गए, आप बाहर चले गए, आपको हटा दिया। उसके बाद फिर आप आएंगे हमारे पास रिक्वेस्ट करने के लिए, हमारा साम्राज्य को लौटा दीजिए। तो उन्होंने वापस जो जो लोग रिक्वेस्ट करने के लिए आए, अनुग्रह करने के लिए आए, उनको उनके राज्य लौटा दिए। बहुत ही दयावान व्यक्ति था, आपने सुना ही प्रयाग प्रशस्ति में कि वहां पर अब दयावान व्यक्ति था तो आपके मन में सवाल उठ सकता है कि अटैक क्यों किया, ठीक है, दयावान व्यक्ति अटैक कैसे कर सकता है। लेकिन अटैक करने के बाद इन्होंने जब इनके शत्रु ने इनसे माफ़ी मांगी, रिक्वेस्ट किया, तो इन्होंने उनके राज्य को लौटा दिया। इसलिए यहाँ पर एक नया नीति चल करके आता है जिसका नाम है ग्रहण मोक्ष अनुग्रह नीति। ध्यान रखिएगा, इसको एकदम याद रखिएगा, इससे कई बार सवाल पूछा गया है।
चलो हम लोग चौथे चरण की बात कर रहे थे और उसमें हमने पांचवें चरण वाले लिखे हुई चीज को भी मिटा दिया। चलो पांचवें चरण पे अब चलते हैं और पांचवें चरण में जो चर्चा की गई है वह विदेशियों को ये हराते हैं। ठीक है, विदेशियों में उस समय कौन-कौन है? पांचवें चरण में विदेशियों को हराते हैं, उसमें शक है, मुरुंड है, ठीक है, शक है, मुरुंड है। उसके अलावा और बात की जाए तो देवपुत्र शाहीन सहानुशाही है, उसके साथ साथ सिन्हल द्वीप है, सिन्हल द्वीप, सिन्हल द्वीप और सिंहवासिन, यह सभी के सभी विदेशी हैं और इनको भी Samudragupt हराते हैं। इसकी चर्चा प्रयाग प्रशस्ति के पांचवें चरण में की गई है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, एक एक बात को आपको याद रखना है, डिस्क्रिप्टिव मोड में नोट्स को आपको तैयार करना है। तो प्रयाग प्रशस्ति में इतनी सी ही बातें की गई थी, इससे ज़्यादा आपको इसमें कुछ जानने की आवश्यकता नहीं है। अब हम लोग चलते हैं दूसरे अभिलेख की तरफ, और दूसरा जो हमारा अभिलेख है, दूसरा जो हमारा inscription है, उसका नाम है एरन अभिलेख। देखिए, एक तो भानुगुप्त का एरन अभिलेख था, वह अलग है। यहाँ पर जो एरन अभिलेख है यह Samudragupt का है, ध्यान रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। 419 के आसपास का भानुगुप्त का एक एरन अभिलेख है जिसमें सती प्रथा सिस्टम की जानकारी पहली बार दी गई है। भारतीय इतिहास में यदि बात की जाए तो सती प्रथा की पहली अभिलेखीय साक्ष्य हमें एरन अभिलेख से प्राप्त होती है। सवाल कई बार पूछा गया, इसको भी आप स्टार मार के लिख लीजिए। चलिए दूसरे inscription के तौर पे लिखिए एरन अभिलेख। ठीक है, एरन अभिलेख में एरन प्रशस्ति आप कर सकते हैं इसको। प्रशस्ति क्यों? प्रशस्ति का अर्थ हमने आपको बताया क्या होता है, प्रशंसा में लिखा गया पत्र, प्रशंसा में लिखा गया अभिलेख। यानी जो भी प्रशस्ति होगा उसमें किसी भी तरह का कोई भी क्रिटिसाइज नहीं होगा, आलोचना नहीं कर सकता है कोई भी, क्योंकि प्रशस्ति का शाब्दिक अर्थ ही है प्रशंसा में लिखा जाना। इसलिए एक बात आप ध्यान में रखिएगा हमेशा, जैसे ही प्रशस्ति आए तो आपके दिमाग में स्टक करना चाहिए कि इसमें Samudragupt की या जो शासक का वो प्रशस्ति है उसकी प्रशंसा की गई होगी। एरन प्रशस्ति की बात की जाए तो इसमें देखिए आप, यह मध्य प्रदेश के सागर जिला से प्राप्त हुआ है। ठीक है, मध्य प्रदेश के सागर जिला से, सागर जिला, सागर जिला में एक यूनिवर्सिटी है जिसको सागर यूनिवर्सिटी कहते हैं, डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय, जहां से भारत के एक बहुत बड़े फिलोसफर जिनका नाम हुआ है रजनीश ओशो, जो वहीं से पढ़ाई किए थे, ध्यान रखिएगा। तो वहीं सागर जिला से, मध्य प्रदेश से एरन प्रशस्ति हमें प्राप्त होता है। इसमें बताया गया है कि Samudragupt पृथु एवं राघव जैसे राजाओं से भी बड़ा दानी व्यक्ति है, यानी उसके पास कोई भी चल करके जाता है तो बहुत सारी चीज़ों को बिना सोचे समझे दान कर देता है। अब आपके मन में सवाल आ सकता है कि यह पृथु कौन है और राघव कौन है। उसके दौर के यानी उस समकालीन राजा जो हैं वह सबसे बड़े दानी के रूप में इनका नाम काउंट किया जाता था। लेकिन Samudragupt के बारे में एरन प्रशस्ति में बताया गया कि पृथु एवं राघव से भी बड़ा कोई दानी है तो वह Samudragupt है।
देखिए साथियों कितना प्रशंसा किया गया, आप ध्यान रखिएगा। तो प्रशस्ति में हमेशा प्रशंसा ही किया जाएगा। आगे बात करते हैं, और यहाँ तक कहा गया कि जब Samudragupt प्रसन्न होता है यानी खुश होता है, हैप्पी होता है, तो उसके बाद वह कुबेर देवता का रूप ले लेता है, ठीक है, और बहुत सारा चीज लोगों को, प्रजा को, जनता को, दूसरे छोटे-छोटे राजाओं को दान करता है। और यदि वह नाराज होता है तो वह यमराज देवता की तरह बिहेव करता है, ठीक है। नाराज हो गया तो यमराज की तरह यानी आपका गला भी उतर सकता है। उसके बाद देखिए, एक मध्य प्रदेश में एक प्रदेश था जिसका नाम था एरिकिन प्रदेश, जहां से एरण अभिलेख प्राप्त हुआ है। तो एरिकिन प्रदेश के बारे में बताया गया है कि यह दरअसल Samudragupt का भोग नगर था। भोग नगर आप समझ रहे हैं, जहाँ पे भोग एवं विलास के लिए शासक जाता था उसी को भोग नगर बोला गया है। यानी आपसे पूछा जाए कि Samudragupt का भोग नगर कौन था, तो एरिकिन प्रदेश, जो कि मध्य प्रदेश के सागर जिले के आसपास लोकेटेड था। चलिए इसमें एक फैक्ट और लिखिए कि इसमें Samudragupt की एक पत्नी है जिसका नाम है दत्त देवी। तो दत्त देवी का पहली बार जिक्र मिलता है हमें एरण अभिलेख में, ठीक है, एरण अभिलेख में इसकी पत्नी दत्त देवी का जिक्र मिलता है। उसके अलावा यदि और बातें करें तो इन दो अभिलेख के अलावा एक और प्रशस्ति प्राप्त हुआ है, वह प्रशस्ति दरअसल है गया ताम्रलेख के नाम से इसे जाना जाता है। ताम्रलेख क्यों साथियों? ताम्रलेख इसीलिए क्योंकि तांबे के पत्र पे लिखा गया था, इसलिए ताम्रलेख। शिलालेख क्यों? क्योंकि शिला का अर्थ होता है पत्थर, यानी पत्थर पे लिखा गया था, इसलिए उसको शिलालेख बोला गया। ध्यान रखिएगा, यह शाब्दिक यदि आप शब्द पे ध्यान दोगे तो एक एक चीज अपने, अपने आप क्लियर हो जाएगा, आपको कोई भी चीज रटने की आवश्यकता नहीं होगी। अब देखिए कि गया ताम्रलेख में बस एक पॉइंट याद रखिए कि इसमें गुप्त संवत 9 की जानकारी दी गई है। इसका टाइम फ्रेम की बात किया जाए तो बताया गया गुप्त संवत 9 का है। उसके अलावा इसमें Samudragupt के नाम एवं उसकी उपलब्धियों का चर्चा किया गया है, उसके क्या-क्या अचीवमेंट्स थे उसके बारे में बातें की गई है। उसके बाद सेम चीजें बातें की गई है नालंदा ताम्रलेख में भी, नालंदा प्रशस्ति में भी, और उसमें भी गुप्त संवत 5 बताया गया, ठीक है। तारीख में केवल डिफरेंसेस हैं, यहाँ पर गुप्त संवत 9 था, यहाँ पे गुप्त संवत 5 है, ठीक है। और इसमें भी उसके नाम एवं टाइटलमेंट, जो उसका अचीवमेंट्स है, जो उसका उपाधि है, उसकी चर्चा की गई है। इसमें डीसी सरकार जो एक हुए हैं, डीसी सरकार हिस्टोरियन है और फ्लीट दो हिस्टोरियन हैं, इन्होंने बताया है कि यह बहुत ही जाली चीज़ है, यानी इसके बारे में एक्चुअल हमारे पास रिसोर्स नहीं मिलते हैं। लेकिन एग्जामिनेशन में आपसे सवाल पूछ दिया जाए और यह दे दिया जाए कि गया प्रशस्ति और नालंदा प्रशस्ति किस शासक से अफिलिएटेड है, रिलेटेड है, तो ध्यान रखिएगा एग्जाम में आपको टिक करना है Samudragupt से रिलेटेड है। लेकिन नॉलेज के लिए आपको यह भी जानना चाहिए कि फ्लीट ने क्या कहा था और डीसी सरकार ने क्या कहा था।
तो देखिए Samudragupt के बारे में यदि पुरातात्विक स्रोत की बात की जाए तो अभिलेख में इतना ही था। अब हम लोग थोड़ा सा सिक्कों की चर्चा करते हैं, ठीक है। सिक्के छह प्रकार के थे और छह के छह सिक्के सोने के सिक्के थे, तो उसके बारे में एक बार हम लोग चर्चा करते हैं। इसको मैं मिटा लेता हूं, फिर उसकी शुरुआत करते हैं। हेडिंग दे लें कॉइन्स ऑफ Samudragupt, यानी Samudragupt ने कौन-कौन से सिक्के जारी किए थे उसके बारे में एक बार एक बार हम लोग चर्चा करते हैं। देखिए Samudragupt ने छह प्रकार के सिक्के जारी किए थे, छह प्रकार के, सिक्स टाइप्स के, ठीक है। और यह छह के छह सिक्के पूरे के पूरे सोने के थे, यानी गोल्डन कॉइन्स थे। अब कौन-कौन से प्रकार थे एक एक करके चर्चा करते हैं। सबसे पहले प्रकार की बात की जाए तो पहला है गरुड़ प्रकार का सिक्का। गरुड़ प्रकार का सिक्का, इसके क्या खास बात है, इसके मुख की बात की जाए, सिक्के के दो पहलू हैं, एक ऑवर्स है, देखिए ध्यान रखिएगा अंग्रेजी में पढ़ते हैं तो मुख का हिस्सा को ऑबवर्स बोला जाता है और उसके पीछे के हिस्सा को रिवर्स बोला जाता है, ठीक है। तो देखिए मुख का जो हिस्सा है उसके ऊपर अलंकृत वेशभूषा में, अलंकृत का क्या मतलब होता है, डेकोरेटेड, एकदम फुल्ली डेकोरेटेड, जैसे आप पार्टी वगैरह में पार्टी वियर पहन करके जाते हो उसी तरह से फुल्ली डेकोरेटेड Samudragupt को दिखाया किसमें, गरुड़ प्रकार के सिक्के में। उसमें यानी डेकोरेटेड वेशभूषा में राजा का चित्र अंकित है, उसके साथ साथ गरुड़ ध्वज है। उसके अलावा Samudragupt का नाम एवं जिक्र किया गया है कि Samudragupt ने सैकड़ों युद्ध को जीता है, यह मुख पर अंकित है। ध्यान रखिएगा गरुड़ प्रकार के सिक्के के मुख के ऊपर यह अंकित है कि Samudragupt ने सैकड़ों युद्ध को जीता था। उसके साथ साथ एक उपाधि भी है वहां पर, उस उपाधि का नाम है समरसत। देखिए बड़ा है, समरसत वित विजयोजित रिपुरिजतो दीप जयति। एक बार फिर से आप देख लीजिएगा, इसको आप लिख लीजिएगा। यदि पृष्ठ की बात की जाए तो पृष्ठ के ऊपर सिंहासन देवीन या सिंहासन आसीन देवी का चित्रांकन है। उसके साथ साथ पृष्ठ के हिस्से पे यानी पीछे वाले हिस्से पे पराक्रम शब्द लिखा हुआ है, ठीक है। तो आपसे पूछा जा सकता है, यदि मान लीजिए बहुत डेप्थ में चला जाए, बहुत ज़्यादा डेप्थ में जाए, तो आपसे पूछेगा कि गरुड़ प्रकार के सिक्के के मुख के हिस्से पे क्या चित्रांकित था, पृष्ठ के हिस्से पे क्या चित्रांकित था। और ध्यान रखिएगा UGC NET NTA पे आप भरोसा नहीं कर सकते हो, कब कितना डेप्थ जाएगा इसकी कोई संभावना नहीं है। यूजीसी का तो हमने नाम रख दिया unpredictable grant commission, university grant commission, या भविष्यवाणी ही नहीं कर सकते हो कहाँ से सवाल वो लोग पूछने वाले हैं। इसलिए आप हर एक चीज को तैयार रखिए।
दूसरे सिक्के की बात की जाए तो दूसरा सिक्का हमारे पास धनुर्धारी। यदि आप नाम से शब्द पे ध्यान देंगे तो धनुर्धारी का क्या अर्थ है? जो धनुष धारण किए हुए है, है ना, नाम से पता चल रहा है। अब इसके मुख्य वाले हिस्से को देखेंगे तो यहाँ पर Samudragupt को धनुष बाण चलाते हुए दिखाया गया है, ठीक है। उसके साथ साथ इसमें बताया गया है कि अजय राजा, यानी अजय राजा का क्या मतलब, जिस राजा को आप हरा नहीं सकते हो, कोई हराया नहीं है। अजय राजा पृथ्वी को जीतकर उत्तम कर्मों द्वारा स्वर्ग को जीतता है। और एक उपाधि लिखा इन्होंने, अप्रत, आप लिखिए अप्रतिरथो, अप्रतिरथो विजित्य क्षिति सुचरिते दीप जयति, क्षिति सुचरिते दीप जयति, ठीक है, यह उपाधि इन्होंने धारण किया। पृष्ठ वाले हिस्से की बात की जाए तो वहां पे सिंहवासिनी देवी, जिसको आप दुर्गा भी कहते हैं, उनका चित्रांकन है। उसके साथ साथ यहाँ पर अप्रतिरथ शब्द का चित्रांकन किया गया है, अप्रतिरथ शब्द का जिक्र किया गया है। उसके बाद तीसरे प्रकार के सिक्के की बात की जाए तो परशु प्रकार का सिक्का है। और आपको पता होगा एक अवतार था परशुरामावतार, है ना, विष्णु के दस, दस अवतार हैं, उसमें एक परशुरामावतार है। परशु का अर्थ है पशु, है ना, जानवर, एनिमल, है ना। अब देखिए यहाँ पर मुख पे दरअसल लेफ्ट हैंड में, ठीक है, एल एच का अर्थ है लेफ्ट हैंड में, यहाँ पर Samudragupt के लेफ्ट हैंड में परशु, परशु एक हथियार है और उस हथियार को धारण किए हुए दिखाया गया है, ठीक है। उसके बाद और लिखिए यहाँ पर मुद्रा लेख की बात की जाए, यानी सिक्का पर क्या लिखा हुआ है मुख वाले हिस्से पे, तो आप लिखिए उपाधि। इसमें बताया गया कि कृतांत परशु राजा राजाओं का विजेता है तथा अजय है। अजय का क्या अर्थ है, जिसको कोई हरा नहीं सकता है। बार बार बोल रहा हूँ। देखिए यहाँ पर जो उपाधि है वह उपाधि लिखिएगा, कृतांत परशु, कृतांत परशु जयति यजित, जयति यजित राज, राज जेताजित, राज जेताजित, ठीक है। बहुत बड़ा उपाधि है, इन्होंने मुद्रा लेख पे इसको छपवाया है। और पृष्ठ वाले हिस्से की बात की जाए, पीछे वाले हिस्से पे, तो वहां पर कृतांत शब्द का जिक्र है, कृतांत परशु शब्द का जिक्र है, उसके साथ साथ देवी की आकृति का चित्रांकन है, ठीक है, उसके साथ साथ देवी की आकृति का चित्रांकन है। चौथे प्रकार के सिक्के की बात की जाए तो चौथा प्रकार का सिक्का है अश्वमेघ प्रकार का सिक्का। और आप वैदिक काल में यदि हमारे लेक्चर को देखे होंगे तो वहां पे हमने बताया था कि एक अश्वमेघ यज्ञ होता था, जिसमें क्या होता था, एक घोड़ा को एक राजा छोड़ देता था और जहां तक घोड़ा जाता था वहां तक उसका साम्राज्य विस्तार होता था। अब आप बोलोगे बीच में कोई घोड़ा पकड़ भी सकता था, ऑब्वियसली घोड़ा पकड़ता था, तो जो राजा घोड़े को पकड़ता था उस राजा को उस राजा के साथ लड़ना पड़ता था जिसने घोड़े को छोड़ा था। उसके बाद यदि उस राजा की हार हो जाती जिसने घोड़े को पकड़ा था, तो वहां तक उसका साम्राज्य विस्तार हो जाता था, और यदि वह जीतता है तो फिर इसका सारा साम्राज्य उसके अंतर्गत चला जाता था जिसने घोड़े को पकड़ा था। इसलिए अश्वमेघ यानी दो सिक्के, दो अश्वमेघ यज्ञ करवाया था Samudragupt ने, जिससे पता चलता है कि इसका साम्राज्य का विस्तार बहुत ही बड़ा था।
ठीक है, तो अश्वमेघ प्रकार के सिक्के में देखिए इन्होंने लिखा है कि यह सिक्के Samudragupt द्वारा अश्वमेघ किए जाने के प्रमाण हैं। ठीक, उसके बाद इसके मुख के ऊपर यज्ञ यूप में, ठीक है, इसके मुख वाले हिस्से पे यज्ञ यूप में बंधे हुए घोड़े का चित्र है, बंधे हुए घोड़े का चित्र है। उसके साथ साथ यदि मुद्रा लेख की बात की जाए तो वहां पे लिखा हुआ है राजा धीराज पृथ्वी को जीतकर तथा अश्वमेघ यज्ञ का अनुष्ठान कर कर स्वर्ग लोक की विजय करता है। स्वर्ग लोक, लोग नहीं लोक कीजिए, स्वर्ग लोक की विजय करता है। और उपाधि की बात की जाए तो यहाँ पर जो सिक्के पे उपाधि है उसका नाम है, लिखिएगा आप, राजा धीराजो पृथ्वी, राजा धीराजो पृथ्वी विजत्य दीव जैतता गृहित बाजीमेध, गृहित बाजीमेध। और पृष्ठ भाग की बात की जाए यानी रिवर्स भाग की, तो यहाँ पर राजमहिषी देवी जो कि Samudragupt की पत्नी है, जिसको दत्त देवी भी हमने एरन Inscription में पढ़ा था, उसी का जिक्र किया गया है। और शब्द के रूप में अश्वमेघ पराक्रम शब्द का यहाँ पर चित्रांकन किया गया है। पांचवें प्रकार के सिक्के की बात करें तो पांचवा सिक्का है व्याघ्र हनन प्रकार का सिक्का। अब देखिए यहाँ पे दो शब्द है, व्याघ्र और हनन। हनन का मतलब मारने वाला, व्याघ्र का मतलब बाघ, यानी यहाँ पर बाघ को मारते हुए दिखाया गया है, बाघ का शिकार करते हुए। तो यहाँ देखिए मुख वाले हिस्से पे, कहाँ पे मुख वाले हिस्से पे धनुष बाण से व्याघ्र का यानी बाघ का आखेट करते हुए राजा की आकृति तथा उसकी उपाधि व्याघ्र पराक्रम अंकित है। मुख वाले हिस्से पे व्याघ्र पराक्रम शब्द का अंकन किया गया है, ध्यान रखिएगा, शब्द पे ध्यान दीजिएगा। उसके बाद आप लिखिएगा, यदि पीछे वाले हिस्से की बात की जाए, पृष्ठ वाले हिस्से की, तो यहाँ पर मकर वाहिनी गंगा का चित्रांकन है। उसके साथ साथ गंगा घाटी का भी इससे उल्लेख प्राप्त होता है और इससे इंगित होता है कि यह आखेट प्रेमी था, यानी शिकार प्रेमी था, जानवरों का शिकार करना इसे पसंद था। लास्ट प्रकार के सिक्के की बात की जाए वह वीणा वादन प्रकार का सिक्का, और इससे भी पता कर सकते हैं वीणा जो इंस्ट्रूमेंट है सरस्वती की और वादन यानी कि वीणा बजाते हुए इसको अपने सिक्के पे दिखाया गया है। तो मुख वाले हिस्से की बात करें तो मुख वाले हिस्से पे वीणा बजाते हुए राजा की आकृति है। और मुद्रा लेख की बात करें तो मुद्रा लेख में लिखिए महाराजा धीराज श्री Samudragupt, महाराजा धीराज श्री Samudragupt चित्रांकित है। उसके अलावा पृष्ठ वाले हिस्से की बात करें तो हाथ में कर्ण कोपिया लिए हुए लक्ष्मी देवी का चित्रांकन है। और इस सिक्के के माध्यम से यह पता चलता है कि Samudragupt संगीत प्रेमी था, यानी म्यूजिशियन था, म्यूजिक लवर था, संगीत के प्रति उसका प्यार एवं डेडिकेशन का प्रमाण हमें यहाँ से मिलता है। तो यह छह प्रकार के सिक्के थे। तो हमने आज बात किया Samudragupt के Inscription एवं सिक्के के बारे में। अब हम लोग इस वीडियो को, इस लेक्चर को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगले लेक्चर में हम लोग कवर करेंगे इनके राज्यारोहण की तिथि को लेकर कुछ डिबेट है उसके बारे में चर्चा करेंगे, और इन्होंने जो युद्ध लड़ा है, जो इनका मिलिट्री अचीवमेंट्स है उसके बारे में चर्चा करेंगे।
चलिए तो आज के लेक्चर को यहीं पर समाप्त करते हैं। यदि लेक्चर पसंद आया तो आप इसको लाइक कीजिएगा, कमेंट करके अपना सुझाव जरूर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए फिर मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए आप अपना एवं अपनों का ख्याल रखिए और लोगों से प्यार करते रहिए। Thank you very much to join me.